नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel dream team में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पे मैं जो मैच कवर करने वाला हूँ UAE Pro League का हम लोग यहाँ पे मैच कवर करेंगे फुटबॉल सेक्शन से, जो खेला जाएगा AL दफरा वर्सेस बनियास के बीच में। ओके दोस्तों, तो आज इस वीडियो में कंप्लीट ये मैच कवर करूँगा, आपको दूंगा इस मैच की सारी कुछ डिटेल प्रिडिक्शन, जो कुछ भी आप लोगों ने वीडियो की थंबनेल पे देखा होगा वो सारी कुछ डिटेल आपको इस वीडियो में कंप्लीट मिलने वाली है। तो वीडियो को देखना दोस्तों कंप्लीट, ताकि आपसे इस मैच की एक भी इंपॉर्टेंट डिटेल मिस ना हो और आप इस मैच को ईजिली विन कर जाओ। और दोस्तों आप लोग अभी तक हमारे इस ड्रीम टीम यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना एंड बगल वाले नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलना, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन की अपडेट आप लोगों से बिल्कुल भी मिस ना हो और आप ऐसी वीडियोज़ लेके एक बढ़िया विनिंग लगातार करते रहो। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि आपको इस मैच में इन्वेस्ट कितना करना चाहिए, क्योंकि इन्वेस्ट एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी विनिंग्स में। ओके तो दोस्तों आपको इस मैच में इन्वेस्ट करना है, लेस रखना इन्वेस्ट, ज्वाइन करना आपको 2 member league, 3 member league, same amount की मल्टीपल लीग ज्वाइन करना मत भूलना। ओके, तो अगर आप इस तरह से इन्वेस्ट करोगे तो आप इस मैच में एक बढ़िया प्रॉफिट में रह सकते हो। ओके, आपके प्रॉफिट के चांस इन्हेंस हो जाएंगे। अब चलते हैं वीडियो में आगे और देता हूं आपको इस मैच की और भी सारी डिटेल्स, तो वीडियो पर कंटिन्यूसली बने रहना ताकि आपसे वो सब डिटेल मिस ना हो। तो दोस्तों अपने मैच के नोट्स पर जाने से पहले मैं आप लोग को एक इम्पॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूं दोस्तों कि आप लोग अभी तक हमारे इस ड्रीम टीम टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो दोस्तों तो जुड़ना मत भूलना। आपको यहाँ पे बिल्कुल मैं ऑल स्पोर्ट्स की टीम बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करता हूँ, ताकि आप यहाँ से ऑल स्पोर्ट्स की टीम लेके Dream 11 से एक अच्छी खासी विनिंग रोजाना कर पाओ। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट है, अभी जो आपको स्मॉल लीग की टीम मैं वीडियो में दूंगा, लाइनअप के बाद आप लाइनअप के बाद वीडियो टीम एक और बात चेक कर लेना, अगर सिलेक्ट किए गए सारे प्लेयर हमारी वीडियो टीम से लाइनअप के बाद खेलते हैं तो वीडियो टीम फाइनल टीम में कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर एक प्लेयर भी लाइनअप के बाद वीडियो टीम में मिसिंग रहता है तो फाइनल टीम की अपडेट और इस मैच का लाइनअप आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल ड्रीम टीम पे देखने को मिलेगा दोस्तों, जिसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो आप लोग उस लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल ड्रीम टीम से डायरेक्टली जुड़ सकते हो। अगर आप लोग उस लिंक से नहीं जुड़ पा रहे हो दोस्तों तो आप लोग टेलीग्राम के सर्च बटन पर जाना और सर्च बटन पर जाके ये सर्च करना जो मैं सर्कल कर रहा हूँ @PandeyVaibhav, आपको हमारा ड्रीम टीम टेलीग्राम चैनल कुछ वाले लोगों के साथ दिख जाएगा। और जुड़ना मत भूलना दोस्तों, उम्मीद है आप लोग जुड़ोगे। इस मैच की फाइनल टीम और इस मैच की फाइनल लाइनअप आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल ड्रीम टीम पर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैच की डिटेल पे आ गया हूँ मैं, तो आपको इस मैच की सारी कुछ डिटेल कंप्लीट यहाँ पे बताने वाला हूँ। वीडियो को कंटिन्यूसली देखना ताकि आपसे इस मैच की एक भी इंपॉर्टेंट डिटेल मिस ना हो। और आप दोस्तों इस कंप्लीट डाटे को कलेक्ट करना ताकि इसके बेस पर आप एक बेस्ट टीम क्रिएट कर पाओ और एक बढ़िया विनिंग करने से चूको ना। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं, देख सकते हो UAE Pro League का ये कंपटीशन है। ओके दोस्तों, ALD versus BAY के बीच में ही मैच खेला जाएगा। ओके दोस्तों, 16 सितंबर 2021 को मैच खेला जाएगा 8:15 इंडिया स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से और ALD के वेन्यू पे। ओके, तो ALD की जो टीम है उनको होम का एडवांटेज रहेगा आज के मैच में, और आज के मैच में होम का एडवांटेज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ये बात नोट करना। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। प्री मैच की स्टैंडिंग देख लोगे दोस्तों तो UAE Pro League का जो कंपटीशन है उसमें दोनों टीमें अभी तक 3-3 मैच खेल चुकी हैं। ओके, दोनों टीमें अभी तक देख सकते हो 3-3 मैच खेल चुकी हैं और दोनों टीमों का रिसेंट जो प्री मैच की परफॉर्मेंस है वो सेम है। देख सकते हो ALD ने भी दोस्तों 2 लॉस किया है, 1 ड्रॉ किया है, और यहाँ पे भी BAY की जो टीम है इन्होंने भी 2 लॉस किया है, 1 ड्रॉ किया है। ओके, तो यहाँ से डिफाइन नहीं हो पा रहा है कि कौन सी टीम बेटर है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पॉइंट्स टेबल की स्टैंडिंग देख लेते हैं। तो UAE Pro League का जो कंपटीशन है इसमें 14 टीमें पार्टिसिपेट करती हैं। ALD की टीम 9वें पोजीशन पर है और BAY की जो टीम है वो 12वें पोजीशन पर है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से पता लग रहा है कि जो ALD की टीम है वो दोस्तों ALD की टीम थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू BAY की टीम से। ओके, और ALD की टीम के होम पे मैच है, ये बात भी नोट करना। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूँ दोस्तों तो टोटल 19 मैच दोनों टीमों के बीच में अभी तक खेले जा चुके हैं। ALD की टीम 7 बार जीती है, BAY की टीम 9 बार जीती है और ड्रॉ हुआ है 3 बार। ओके, तो दोस्तों यहाँ से जो पता लग रहा है कि ALD की जो टीम है वो हेड टू हेड में 2 मैच थोड़े से कम जीती है और BAY की टीम का पलड़ा थोड़ा सा ज़्यादा भारी है हेड टू हेड रिकॉर्ड में। बट दोस्तों ALD की टीम का अभी जो इस सीज़न का परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा अच्छा है कंपेयर टू BAY से, और ALD के होम पे भी मैच है, और ये बात भी नोट करना। ओके दोस्तों, तो आज एटलीस्ट अगर आप मिक्सअप कॉम्बिनेशन के साथ जाते हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, मिक्सअप कॉम्बिनेशन आज के मैच में बढ़िया रह सकता है, तो मिक्सअप कॉम्बिनेशन के साथ टीम बनाना और तब आप एक बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकते हो। ओके दोस्तों, पॉसिबल लाइनअप की बात कर लें तो दोस्तों पॉसिबल लाइनअप देख सकते हो ALD का स्टार्टिंग 11 जो आज के मैच में स्टार्ट कर सकते हैं, और इसकी टीम से कौन सा प्लेयर स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सा प्लेयर ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको सारी डिटेल बताऊंगा। ओके दोस्तों, और सारे प्लेयर के इस सीज़न के स्टेट्स भी आपको बताऊंगा ताकि आप एक बेस्ट टीम बना सको ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में, दोनों में। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं ए सुल्तान। ठीक है दोस्तों, ये गोलकीपर हैं ALD की टीम से, आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। स्मॉल लीग के लिए सेफ गोलकीपर यही रहने वाले हैं आज के मैच में। अगर आप ग्रैंड लीग में जाना चाहते हो तो BAY का गोलकीपर ट्राई करना। ओके दोस्तों, उनके बारे में मैं आपको BAY की लाइनअप में बताऊंगा।
आगे बढ़ते हैं। उसके बाद KL जबी एक गोल किया है, स्मॉल लीग के लिए मस्ट है पिक रहने वाले हैं, एक गोल कर चुके हैं इसी सीज़न। उसके बाद AM Faiz दोस्तों एक असिस्ट किए हैं इस सीज़न के लिए, मस्ट है पिक रहने वाले हैं स्मॉल लीग के लिए, पिक करना मत भूलना। उसके बाद के अली खमीस ने कुछ खास किया नहीं, के मोहम्मद ने कुछ खास किया नहीं, IL अदुआ को ले लेना दोस्तों, एक गोल ये भी कर चुके हैं। ओके, तो एक गोल ये कर चुके हैं, एक गोल ये कर चुके हैं और एम फैज एक असिस्ट कर चुके हैं। स्मॉल लीग के लिए तीनों डिफेंडर मस्ट है पिक रहेंगे ALD की टीम से, मिस मत करना। ओके दोस्तों, अगर आज ये तीनों खेलते हैं तो पिक जरूर करना। उसके बाद ML Junaibi 2 गोल 2 असिस्ट कर चुके हैं और मस्ट है पिक रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग में आप इसको VC बना सकते हो। AL Jassi 2 assist कर चुके हैं, मस्ट है पिक रहेंगे स्मॉल लीग के लिए दोस्तों, और ग्रैंड लीग में आप इनको एज अ प्लेयर भी पिक कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओके, उसके बाद बी अईम एक गोल किया है दोस्तों अभी तक, और आई इजेकेल 2 गोल कर चुके हैं। ओके, तो इन दोनों को आप इजेकेल को देखो स्मॉल लीग में भी ले सकते हो और या तो ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। ओके, उसके बाद एम डियोप 2 गोल 2 असिस्ट, पेनाल्टी अपनी टीम की साइड से एम डियोप ही लेंगे। और पिछले सीज़न का इनका स्टेट्स बहुत अच्छा है, अपनी टीम के लीडिंग गोल स्कोरर हैं दोस्तों पिछले सीज़न तो, और पेनाल्टी भी लेंगे इस मैच में, तो इनको आप स्मॉल लीग के लिए कैप्टन बना सकते हो, ग्रैंड लीग में भी बना सकते हो कैप्टन। स्मॉल लीग के लिए सेफ कैप्टन के ऑप्शन यही रहने वाले हैं। ओके, और स्मॉल लीग में मिस मत करना इस प्लेयर को। तो ये बात हो गई दोस्तों ALD की टीम की साइड से। आपको मैंने स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए सारी डिटेल दे दी, कौन सा प्लेयर बेस्ट हो सकता है CVC के लिए और स्मॉल ग्रैंड लीग के लिए। ठीक है दोस्तों, आप बढ़ते हैं आगे और पॉसिबल लाइनअप देखते हैं BAY की टीम से। तो स्टार्टिंग 11 आपको ये स्क्रीन पर दिख पा रही होगी अपने। FAL Dahani ये ग्रैंड लीग के लिए एक बढ़िया गोलकीपर रहेंगे। ओके, और स्मॉल लीग में अगर आप लिटिल बिट रिस्क ले सकते हो तो इनको ज़रूर पिक करना, क्योंकि जहां तक मैं बता सकता हूं दोस्तों कि जो टीम है ALD की वो ज़्यादा अटैक करेगी। ओके, और सेविंग के चांस इनको ही ज़्यादा मिलेंगे। उसके बाद के सले ने कुछ खास किया नहीं, SI कोविक एक गोल कर चुके हैं, स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो। ओके, सेफ जाना है तो स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो। इसके बाद ए अब्दुल्ला रहमान एक गोल एक असिस्ट कर चुके हैं, स्मॉल डिफेंडर सेक्शन में दिख जाएंगे। स्मॉल लीग के लिए मस्ट है पिक है दोस्तों, स्टेट्स देख सकते हो, एक गोल एक असिस्ट कर चुके हैं और पासेस वगैरह टैकल वगैरह में आपको पॉइंट अच्छे देंगे। और ये मत समझना कि आज वन साइडेड पास चले जाएगा, दोनों टीमों के पास पोजीशन रह सकता है 50 या 55%। ओके, बोथ टीम के पास 50-50% भी आज पोजीशन रह सकता है, तो आपको पासेस वगैरह में बढ़िया पॉइंट आपको क्रिएट करके देंगे और गोल असिस्ट भी कर चुके हैं सीजन, बढ़िया फॉर्म में ले सकते हो।
एच जुमा ने कुछ खास किया नहीं, जे विक्टर ने कुछ खास किया नहीं, एफ अवाना ने 1 गोल 1 असिस्ट किया है, होल्डिंग मिडफील्ड में खेलते हैं। पासेस वगैरह बिना गोल असिस्ट के आपको 25+ पॉइंट दे सकते हैं, तो मिस मत करना स्मॉल लीग में इनको। उसके बाद जी सुआरेज 7 गोल 5 असिस्ट कर चुके हैं अब पिछले सीज़न, और पेनाल्टी देख सकते हो अपनी टीम की साइड से लेते हैं, इस सीज़न पेनाल्टी पे एक गोल भी किया है। तो प्लेयर बढ़िया है दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वीसी के भी चॉइस हैं और ग्रैंड लीग में आप इनको मिस मत करना, स्मॉल लीग के लिए मस्ट है पिक है। उसके बाद एस खमीस ने कुछ खास किया नहीं, एस नोबी ने 7 गोल 9 असिस्ट किया है, ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन ही बना सकते हो और स्मॉल लीग में वीसी बना सकते हो, और मस्ट है पिक है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए, पिक मिस मत करना। एम जबीर कुछ खास किया नहीं, ठीक है दोस्तों। तो अब चलते हैं वीडियो टीम देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हो कैप्टन मेरे एम डी पे, वीसी मेरे जी सुआरेज हैं दोस्तों। इनिशियल टीम है, फाइनल टीम की अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ड्रीम टीम पे मिलेगी, जुड़ना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।